बी एमस करने के बाद पैसा कितना मिलता है इंट्रेशिप में कितना मिलता है M.D. या M.S. करने के बाद कितना मिलता है B.M.S. डॉक्टर कितने कमा लेता है हाँ मालूम है पैसा के वहरे में सब लोग जाना जाता है सब लोग पूछते हैं बहुत ही विस्तार से बताएंगे तो बने रहेगा वीडियो में अन्सक्त हलो दोस्तों में वश्यू मनिजपाथी स्टूडेंट ऑफ बी एमस यानी बैस्चलर ऑफ आयर्वेदिंग मेडिसिन एंड स्टडरी चलिए वीडियो च्छुरू करता है सबसे पहला कोश्चन बैंस के वक्त यानी बी एमस के वक्त कुछ पैसे विसा मिलता है ना भाइ ना इसका मतलब यह आपको साड़े चार साल का कोड़्स है तो साड़े चार साल ते कुछ भी नहीं मिलने वाला है वैसे मैं एक तरीका बता सकता हूँ इससे आप BMS के अंदर फर्स्ट एर से ही आप पैसा कैसे कमा सकते हैं और ये कोई वो तरीका नहीं कि YouTube चाल दिया या कोई चाल चाल लिया मैं आपको डीसेंट तरीका हुता हूँ गवर्नमेंट आपको पैसा लगागे तो पढ़ातो रही है अगर आप गवर्नमेंट में है तो जैसे यही अंतर हो जाता है ना आप अगर government college में हैं तो पैसा जोए government देगी, आप पढ़िये doctor बनिये, लेकिन private college में आपको अपना पैसा खुद लगाना है, दिखिए साड़े चार सौल कोट था है, इसमें आपको यही भी रूपिया नहीं मिलेगा, हाँ आकर government college है, तो government आप पैसा खर्च रहेगी, कि आप पढ़िये doctor बनिये, मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगा, जिसमें मैं यह बताऊंगा, कि आप BMS करते हो, कैसे अन कर सकते हैं, लेकिन, वेट वेट वेट, वेट, इसके बाद आता है internship, तो internship में दोस्तों, यह है, तो अगर आप government college से हैं, तो आपके बास पैसा ही, पैसा, इंटर्शिप में, इंटर्शिप और एक college का लग अलग स्ट्राइफन होता है, अब जैसे मैं उत्रप्रदेश से हूँ, यूपी से हूँ, मेरी college के नाम है state, आइरवेजिं मेडिकलिकलिकलिकलिकलिकलिकलिकलिक अब आपके लिए निवीज आया है, यही बात है न, इस ट्राइपन इंटर्शिप में college का जैसे आइरवेजिया तो तरक्की और बढ़ गया, तो इसमें भी कुछ जादे ही जीर लगे है, पहले था 7000, और यह 7000 जो 7000 पास में था, और आइरवेजिया का 7000, लेकिन अब तो यह तो बात होगी, यूपी की यूपी दीखे दोस्तों, यूपी बिहार मद्ध प्रदेश, यहां पे थोड़ा स्टाइफन आपको कम बिलता है, अगर हम compare करें, वेस्ट वेंगॉल में जैसे एक बहुत अच्छा medical college है, अरवेजिया का, जेबी रोय, तो वहां पे आप को मिलता है, पर मंथ बाइस हजार, बाइस हजार पर मंथ, और यह जो है college अच्छा है, in fact, NIA, जो National Institute है, वहां पे भी कम स्टाइफन मिलता है, as compared to J.B.Roll, तो हरे college का अपना अलग है, लेकिन यही आप, अगर private college से करने हो, स्टाइफन के ताग में है, तो आपको मिले का बा स्टाइफन में मिलता है, उतना मिल जाए कि आप चाय पेने के लिए, बहुत है, इस से अधिक नहीं मिलता है, पेट, वेट, वेट, इंटर्शिप के बाद आता है, hostage ship, देखिए दोस्तो, अगर आप government college से हैं, तो यह जरूर किजेगा, कि दो मेने का तेन मेने का program होता है, और हाँ, इस में, स्टाइफन ने, इंटर्शिप के डबल मिलता है, यानि कि अगर पिछला नियम लागे चलें, तो अगर आप साथ हजार स्टाइफन मिल रहा था, और तो उसका आपको hostage ship में मिलेगा, चोधा आजाए, और जैसे, जो जादी जहां मिल लाए, जैसे मैंने यह वेस्ट पांगॉल की बात की तो वहाँ तो का इंटर्शिप में मिलता है बाइस हजा, अगर कोई यहां पे वेस्ट पांगॉल से है, और जैबि रोज जैसे कॉलेज में, मैं यहां पे जैबि रोज के नाम यह से लिए रह हूँ, बहुत अच्छा कॉलेज है, जैबि र प्राइवेट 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 प्राइट इस चल गई तो अनलिम्टेड यह वही बात है ना कि आप कितने अच्छे हैं अपने फिल्ड में पहले खेलाड़े तो बनी हैं बहुत मिलेगा इतना मिलेगा कि आप सापने में भी नईस हो सकते हैं पहले खेलाड़े बना हैं तो ऐसे डॉक्टर में देखे भी हैं जो कि बहुत कमाते हैं लिटरली बहुत और काफी फेमूस भी हैं लेकिन वो ऐसे ने कि अब भी हैं में लेली एडमिशन तो बस हो गया का आपको पढ़न पड़ेगा बिना पड़े थोड़ी आप प्रेडिस रपाएंगे प्राइवेट प्रेडू सब्गी का फिवरेल चौस होता है और इसके पात आप अगर बीमस के पात आप प्राइवेट ट्रेडिस नहीं करना जाते हैं वैसे शायद ही कोई होकर यह ना करना चाहें आप और यह मैंने पहले कई वीडियो में किसी वीडियो में बताया भी था इसके बारे में कि अगर आप सो रुपे का चौन प्राइवेट बना के बेच रहे हैं मारेड में और इस पेकर 20% का रेवनिम ले रहे हैं और वो वाकई काम कर रहा हैं और वाकई में वो चल गया बहुत कवाएंगे इसका भी कोई लिमिट नहीं है आप इसको कितना भी आप कर सकते हैं इसके बाद लेख सकते हैं भोना जियां दुस्तों, जो undergraduate course कर रहे हैं, जो BMS कर रहे हैं, आप इनके लिए किताबे लेख सकते हैं, कि जब फॉब्लेश कर सकते हैं, और उस पर भी आपको अच्छा खासा revenue मिल जाता है, तो BMS के बाद आप ऐसे book rider अपना career काफी अच्छा पना सकते हैं, और इसमें unlimited earn कर सते हैं कोई limit नहीं है, अगर आप BMS के बाद QPSC के exam देते हैं, और medical officer के job के लिए जाते हैं, तो ये काफी अच्छा option माना जाता है, काफी तक क्योर होगा, आप government हर एक facility प्रवाइड करा देगी, और इसमें भी आप, मतलब इसमें income जो है न, देरे रिकर्ट के बढ़ता है, लेकि अगर आप MD या MS कर लेते हैं, उसके बाद आप UPSC लेते हैं, तो आपके career और जादे अच्छा निखड जाएगा, जैसे कि आप इसके पाद में medical officer बनेंगे, लेकिन आपको उसमें salary भी double मिलेगी, जैसे आप खली under entry graduate course करके, अगर आप M.O.T. लिए apply करेंगे, तो आपको अच्छे salary मिलती हैं, लेकिन salary मिलने के जो शुरुवात है, वो slow होती है, लिखने ही आप अगर MD MS करने के बाद, आप अगर M.O. बनते हैं, तो आपका salary वो एक लग से शुरूई हूए, वो जो क्रेड ही लाग, या आने वाले टाइम में बढ़ दी सकता है, और इसमें एक अगर आपने एक पीजी अच्छे कर लिया, MD MS, और UPSC दिया, तो आप CMO और DMO बन सकते हैं, अब इसमें क्या होगा दोस्तों, एक पूरी डिस्ट्रीट का होस्पिटल, या जितने भी आयूस के medical officer रहेंगे, वो आपके अंदर आएंगे, इसमें भी 1.500.000.000.000.000.000.000.000.000 बहुत कमा सकते हैं, और देखिए दुस्तों, BMS करने के बाद, या MD MS करने के बाद, आप किसी भी government medical college में, इसमें प्रोफेसर बन सकते हैं, और इसमें भी काफी अच्छा career है, काफी अच्छी अन्य है, तो आपके पास opportunity भी काफी अच्छी हैं, अगला career दो आप BMS के पास क यह सारी पाते में अपने एक वीडियो में आपको बता चुका हूं, लेकिन आप यहां पर देखिए, आपने course कर लिया, आप बात आ रहे हैं, कि आप अन्य कैसे करेंगे, पैसे कैसे कमाएंगे, तो देखिए सबस्तों, PGDM के बाद, लोग को सिर्फ एक option जाते हैं, लोग क अगर आप इसको टेली मेंडिस्म के सिफ्ट करें, जैसे आने वाले टाइम में, जैसे अवी सब चीजे ऑनलाइन हो गई है, तो आने वाले टाइम में एक बहुत अच्छा करियर आप्शन हो सकते हैं, अब मैं आपको जमनी हक्यत दिख बिताजता हूं, हर साल पंदर अलाग बच्चे नीट के एक्जाम देता हैं, जिसमें एक हाली 50 परसन को सीट मिल पाती है, अगर M.V.S. में मिला तो लोग दुखी हो जाता हैं, लोग कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिनको जो कई पर ट्राइ करता हैं, फिर भी नहीं होता है, था गार किभी में में चलने लेंगे, चलो यह नहीं तो यह सही, अब सोचेंगे कि यार मेरा करियर बेकार हो गया, तो एक पॉंट पर में मैं बोलूं तो, जो यहां आपके चोराहे पर नुकड का जो चाय वाला है ना, जो चाय सो सब एस्ता है, कपी जाके इसका आन नहीं चिकेजे, इसके पास कोई डिगरी ना हो सकता है, वो आप से जादे कमाता हो, तो मैं पहली बोल चुका हम भी बोल रहना हो, पैसा कमाना एक कला है, इसको पढ़ाय सो मत जोड़िये, और स्रिफ इसलिए भी एमस मत किजिए, क्योंकि इसमें बहुत पैसा है, बना ही आप करे ने पाईंगे, तो टेली मेंडसीन एक बहुत अच्छा उप्चन हो सकता है, जहां पर आप देखिये, जादे लोग क्या करता है, कि डॉक्टर पास जाएंगे, डॉक्टर चेक करेगा, और फिर कुछ दावा रेकमेंड करेगा, फिर वो शोप पे जाएंगे, फरमसी के वहां से दावा ले तो किसी को कहीं जारने पड़ेगा, उल्टा इसके हो जासे और जाजा भीड आपके बास आजाएगी, तो PGDM के बाद ये काफी अच्छा उचन हो सकता है, इस वीडियो मेंने काफी पॉइंट आपको बदाजी जिस्ते आप BMS के बाद काफी जाजा आन कर सकते हैं, और इस ते आंगले वीडियो में